Everyone, welcome to Target For IQ, myself Ravindra Kumar. तो देखिएगा यहाँ पर हम कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन करेंगे आपके बायोलॉजी के और विस्तार से करेंगे, जहाँ भी जैसा भी हमें लगेगा कि हाँ इस क्वेश्चन से और आपके क्वेश्चन आगामी परीक्षा में बन सकते हैं तो उसी के अकॉर्डिंग हम उसका एक्सप्लेनेशन भी करेंगे। ठीक है, पहला प्रश्न जो है वह है आपका, पृथ्वी पर सबसे पुराना जीव कौन सा है? मतलब सबसे जो पुराना है, एक मानने में आप ये रखें कि सबसे पहले उसी जीव की उत्पत्ति हुई है, तो वह कौन सा है? तो इसका जो आपका आंसर होगा वह हो नील हरित शैवाल, यानी कि नील हरित शैवाल, ब्लू ग्रीन एल्गी। ठीक है, पृथ्वी पर सबसे पुराना जीव कौन सा है? नील हरित शैवाल। काफ़ी इम्पोर्टेंट है नील हरित शैवाल। आपने ब्लू ग्रीन एल्गी देखे होंगे जो एक तरीके से तालाब वगैरह होते हैं या बड़े-बड़े पोखरण या रिवर्स होते हैं, उनमें भी एक सिस्टम बनाए रखते हैं वो, जो आपका इकोसिस्टम होता है समुद्र का, नदियों का, उसको बनाए रखने में काफ़ी मददगार होते हैं ब्लू ग्रीन एल्गी, यानी कि नील हरित शैवाल। दूसरा प्रश्न है आपका, डार्विन द्वारा प्रस्तुत प्राकृतिक वर्णवाद निम्न में से किस पर आधारित है? यानी कि जो डार्विन ने अपना सिद्धांत दिया था प्राकृतिक वर्णवाद, यानी कि नेचुरल का, उसके ऊपर ही ये क्वेश्चन है। अब इसमें जो आधारित है वह सब पर आधारित है, ओवर प्रोडक्शन पर भी, struggle for existence and variation पर, सर्वाइवल ऑफ the fittest, ये सभी पर आधारित है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है द जो पुस्तक है दी ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसने लिखी है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो ये लिखी है डार्विन महाशय ने। ठीक है, दी ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसके द्वारा लिखी गई है? डार्विन महाशय के द्वारा। और इनका ही कौन सा सिद्धांत है? प्राकृतिक वर्णवाद, यानी कि थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन। कभी-कभी इस तरीके से भी आता है, थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन का जो जनक है वह किसको कहा जाता है? तो डार्विन को कहा जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। विकासवाद का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? जो विकासवाद का सिद्धांत है वह भी आपका किसने प्रतिपादित किया? डार्विन ने। ठीक है, विकासवाद का सिद्धांत। नेक्स्ट है, जैव विकास को सर्वप्रथम किसने समझाया? जो जैव विकास है मतलब इवोल्यूशन है, इवोल्यूशन है, उसको सर्वप्रथम किसने समझाया? तो वह समझाया लैमार्क। ठीक है, लैमार्क ने समझाया जैव विकास को सर्वप्रथम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है विकास के उत्परिवर्तन सिद्धांत। उत्परिवर्तन जो होता है आपका म्यूटेशन होता है। म्यूटेशन ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं, म्यूटेशन थ्योरी, ठीक है। तो म्यूटेशन को ही उत्परिवर्तन कहते हैं। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछा जाता है प्रश्न। तो ये सिद्धांत किसका किसका है? थ्योरी ऑफ म्यूटेशन या उत्परिवर्तन सिद्धांत किसका है? तो यह है हुग्रो डी ब्रिज का, ठीक है, Hugo de Vries. Next question है डायनासोर थे, डायनासोर क्या थे यह आपको बताना है। तो डायनासोर जो हैं आपके, तो डायनासोर आपके मेसोजोइक सरीसृप वर्ग के अंतर्गत आते थे, यानी कि रेप्टाइल्स के अंतर्गत ही आते थे। अब डायनासोर को मीसोजोइक भी इसीलिए बोला गया है क्योंकि उसी काल से थे, मीसोजोइक से, और रेप्टाइल्स के अंतर्गत आते थे, इसलिए इसको मीसोजोइक मीसोजोइक सरीसृप बोला गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मैमथ पूर्वज हैं। जो मैमथ हैं वह एलिफेंट के पूर्वज हैं, उनके एंशाइंट हैं, ठीक है, एंसेस्टर्स जो पूर्वज होते हैं। नेक्स्ट है गर्म रुधिर यानी कि वार्म ब्लड वाले जंतु वे होते हैं जो अपने शरीर के तापक्रम को, आखिरकार कौन से होते हैं जो अपने शरीर के तापक्रम को कैसा रखते हैं, वहीं यहाँ पर बूझने की कोशिश की गई है। तो इसका जो विकल्प होगा वह होगा तीसरा, हमेशा एक एक सा बनाए रखते हैं। मतलब जो वो वार्म ब्लड वाले जंतु होते हैं वह क्या होते हैं, शरीर के तापक्रम को हमेशा एक सा बनाए रखते हैं, चाहे आपकी सर्दी हो चाहे आपकी गर्मी हो, उन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। और इसके अंतर्गत आपके जो फिशेस वर्ग होता है, मत्स्य वर्ग होता है, वह भी आता है, पक्षी भी आते हैं और स्तनधारी भी, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से कौन मछली नहीं है? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। स्टार फिश मछली नहीं है, sea fish, pipe fish, guitar fish ये मछली हैं। जो मछलियाँ नहीं हैं और उनके नाम मिलते जुलते हैं उनको देख लीजिएगा एक बार। एक तो ये गई स्टार फिश मछली नहीं है, जेली फिश भी मछली नहीं होती है, ठीक है, जेली फिश भी मछली नहीं होती है, और कैटल फिश भी मछली नहीं होती है, ये भी याद रखिएगा। Cattle fish, jelly fish, cattle fish और स्टार फिश तीनों को याद रख लेगा, यही अदा कदा आपके परीक्षा में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन वास्तविक रूप से मछली है? तो वही क्वेश्चन आ गया है, तो जो है इसमें वह आंसर होगा कैटफिश।
ठीक है, इसमें विकल्प में शायद ये गलत टाइप हो गया है। हम्म, गलत नहीं, सही है। निम्नलिखित में से, निम्न में से कौन वास्तविक रूप से मछली है? तो वह है समुद्री घोड़ा है। समुद्री घोड़ा, स्टारफिश, जेलीफिश, हैगफिश, ये मछली नहीं है। सबसे बड़ा स्तनपायी, तो जो सबसे बड़ा स्तनपायी है वह कौन सा है? व्हेल मछली। ठीक है, व्हेल फिश जो होती है वह सबसे बड़ा स्तनपायी है। डॉल्फिन वर्गीकृत किए जाते हैं, जो डॉल्फिन हैं वो किसके अंतर्गत आते हैं? तो डॉल्फिन जो आते हैं आपके, वह आते हैं ऑप्शन नंबर इसका डी सही होगा। ठीक है, स्तनी वर्ग में वो आते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें निम्नलिखित में से सील किस जाति का है? तो सील जो है वह एक स्तनपायी जंतु है, ये भी आप याद रखिएगा। और ये प्रश्न आपके पीसीएस, समीक्षा अधिकारी, आर ओ आर ओ में पूछे गए हैं, इसलिए आपकी Judiciary से तो काफ़ी पॉसिबिलिटी यहाँ से क्वेश्चन लगने की रहती है। नेक्स्ट है एम्बीफिया बताता है, तो एम्बीफिया क्या बताता है? एम्बीफिया जो वर्ग है उसके बारे में बात हो रही है। ठीक है, एम्बीफिया तो यह बताता है कि जल और स्थल दोनों पर ही रह सकने वाले पशुओं को, मतलब वाटर और अर्थ दोनों पर रहते हैं, वही कहलाते हैं एम्बीफिया। एम्बीफिया आप जान गए होंगे आप, उभयचर भी इसको बोलते हैं हिंदी में। ठीक है, मतलब जल और थल दोनों पर रहने वाले पशु वगैरह, ये सब एम्बीफिया कहलाते हैं। ऑक्टोपस, ऑक्टोपस क्या है? यह भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है वैसे तो, कि ऑक्टोपस को आखिरकार कहा क्या जाता है। तो जो ऑक्टोपस है उसके बारे में अगर हम बात करें तो एक मृदु कवची मोलास्क की श्रेणी में आता है। जीवों की कुछ श्रेणी है, तो बस यहाँ पर रखना है मोलास्क। जो ऑक्टोपस है वह किस श्रेणी में आता है? मोलास्क कैटेगरी में आता है। सबसे बड़ा अकेश अकेशरुकी, जो अकेशरुकी है वह कौन सा है? तो ये है आपका स्क्विड। ठीक है, स्क्विड है। UP PCS mains में ये प्रश्न आया हुआ है, तो कुछ नहीं पता रिपीट हो जाए आपकी परीक्षा में। जुगनू होता है एक, जुगनू आप देखे होंगे रात में जो कीड़ा उड़ता रहता है उसमें लाइट जलती रहती है, तो वह कीट ही होता है, इंसेक्ट्स होता है, इंसेक्ट। ठीक है, किस जीव में सफ़ेद रक्त होता है? जो सफ़ेद वाइट ब्लड है वह किस में होता है? तो ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है कि जो वाइट ब्लड है वह किस में होता है? तिल चट्टे में होता है। ठीक है, तिल चट्टा जो जीव होता है उसमें। जब चींटियाँ काटती हैं तो वे अम्ल छोड़ती हैं, मतलब जब चींटियाँ काटती हैं वैसा कौन सा अम्ल होता है जिसके कारण हमें फील होता है, दर्द सा फील होता है हल्की, तो वो होता है आपका फार्मिक अम्ल।
नेक्स्ट है, मकड़ियों द्वारा उत्पादित रेशम क्या कहलाता है? जो मकड़ियाँ प्रोडक्शन करती हैं रेशम का, वह क्या कहलाता है? तो गोशमीर रेशम वह कहलाता है। अब ये कुछ वन लाइन क्वेश्चन है साइंस के, इनको भी देख लीजिएगा। सीस्मोग्राफ क्या रिकॉर्ड करता है? आपको पता ही है, भूकंप रिकॉर्ड करता है। एक पिंड का अधिकतम भार किसमें होता है? हाइड्रोजन में होता है। डायनामो एक युक्ति है जो परिवर्तित करते हैं यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में, ठीक है। मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में कौन चेंज करती है? डायनामो। दूसरा है हीलियम के नाभिक में होते हैं, तो हीलियम के नाभिक में दो प्रोटॉन होते हैं, दो न्यूट्रॉन होते हैं। डॉक्टर कलाकार एवं मूर्तिकार कैल्शियम सल्फेट का उपयोग करते हैं, जिसका उपनाम क्या है? तो उसका उपनाम है प्लास्टर ऑफ पेरिस। खारे पानी को शुद्ध पानी में परिवर्तित करने की क्रिया को क्या कहते हैं? तो उत्क्रम परासरण इसको बोलते हैं। वर्तमान आनुवंशिकी विज्ञान का जनक कौन है? जेनेटिक साइंस जो है वर्तमान, उसका जनक कौन है? Gregor Johann Mendel. कुनैन सिनकोना पादप के किस भाग में प्राकृतिक रूप से पाई जाती है? तो छाल में, जो आप कह सकते हैं वृक्ष की जो ऊपर की छाल होती है उसमें ये पाई जाती है। सौर ऊर्जा एटीपी में बदलती है, ये हमने क्वेश्चन किया भी है, इसलिए इंपॉर्टेंट भी है। क्लोरोप्लास्ट में बदलती है, ठीक है। सौर ऊर्जा आपकी क्लोरोप्लास्ट में एटीपी के रूप में बदल जाती है। मानव शरीर के किस अंग में लसिका कोशिकाएं बनती हैं? तिल्ली में बनती हैं, स्प्लीन हमने पढ़ा ही है। नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु किस पौधे की जड़ के साथ संयोजन करते हैं? दालें। इंपॉर्टेंट है, जो नाइट्रोजन का स्थिरीकरण होता है वह किस प्रकार के पौधों की जड़ों में होता है? तो दालों में, पल्स में होता है। मूंगफली में किसकी प्रचुरता अधिक होती है? प्रोटीन और वसा की होती है। नेक्स्ट है, जब रक्त में ऑक्सीजन की सांद्रता कमी आती है तो सांस की गति बढ़ जाती है। जब रक्त में ऑक्सीजन यानी कि ब्लड में ऑक्सीजन की कमी होती है तो क्या होता है? सांस की गति बढ़ जाती है। इंसुलिन में कौन सी धातु होती है? जस्ता होता है। मनुष्य की मुख गुहा में किसका पाचन प्रारंभ होता है? तो कार्बोहाइड्रेट का पाचन प्रारंभ होता है। तो ये हैं कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके। उम्मीद है कि आपको यहाँ से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और प्रीवियस क्वेश्चन अगर थोड़ा सा टाइम निकाल कर आप इन पर ध्यान देते हैं तो आपको कहीं ना कहीं परीक्षा में बहुत बेनिफिट इससे मिलने वाला है, ठीक है। तो thank you so much for watching this video. और इसी तरह के वीडियो को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। Thank you so much.